मिथुन रासी वालों का आजी का रासी फल यानी की 19 अक्टूबर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 19 अक्टूबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है तृतिया नक्षत्र है अनुराधा पक्ष है सुकल पक्ष दिन है सोम भार आजी के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बजिके 24 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बजिके 46 मिनट में रितू है सरद आजी का दिन काल है 11 घंटे 22 मिनट 21 सेकेंड का महिना है अस्विन आजी के दिन सुबह समय सुरू होता है 11 बजिके 44 मिनट एम से 12 बजिके 28 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है 12 बजिके 45 मिनट पीम से 13 बजिके 30 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है 7 बजिके 49 मिनट एम से 9 बजिके 15 मिनट एम तक दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आजी का पंचांग इस वेडियो के अंत में आपके आजी के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें इस वेडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके घर पडिबार के बारे में दोस्तों घर पडिबार के द्रिष्टी कौन से आपका समय सामान निसे बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज से पहले अगर आपके घर पड़ी बार में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आज के दिन उस पड़ेशानी को खत्म करने का प्रयास आपको करना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके घर पड़िबार में आपको पड़िशानी का सामना करना पड़ेगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कोन से भी आपका समय सामान से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज से पहले अगर आपने अपने प्रेमी या अपनी प्रेमी का से कोई वादा किया था, कोई प्रोमिस किया था, तो आज के दिन अपने वादे को आप पूरा करने का प्रेयास करें क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं, तो आने वाले समय के दोरान आपके प्रेम संबंध में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा लेकिन अगर आपके कामकाज आपके बेपार बेवसाई की बात करें, तो कामकाज के दृष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही जियादा बेहतर और सांदार है दोस्तों, आज से पहले अगर आपके कामकाज में, आपके काड़िय च्छित्र में कहीं कोई पड़ेशानी, कहीं कोई समस्य आ था, तो आज के दिन उस पड़ेशानी को खत्म करने में आपका शमय, आपका भाग्य, आपका शाथ अबश्य देगा मित्रों, अगर आपके दामपत्य जीवन की बात करें, तो दामपत्य जीवन के दृष्टी कोन से भी आपका शमय, आपका शाथ नहीं देगा तो इसके बाद बात करते हैं, कि आज के दिन आपके लिए भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक क्या है मित्रों, आज आपके लिए भाग्य साली अंक है, छे याने की सिक्स आज आपके लिए भाग्य साली रंग है, पारदर्सी और गुलाबी मित्रों, आज के दिन अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए एक मंत्र है उस मंत्र का जप कम से कम ग्यारह बार आपको करना होगा वो मंत्र है ओम सुक्राय नमह ओम सुक्राय नमह इस मंत्र का जप अगर आप कम से कम ग्यारह बार करते हैं तो आपका आने वाला समय सांदर हो जाएगा तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें साथ में चेनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद